तो दंतेवाड़ा पर नक्सली हमले का हम जिक्र यहाँ पर कर रहे हैं और अभी बहुत सारे सवालों के जवाब मिलने बाकी हैं। अभी जांच होगी, उसके बाद पता लगेगा कि क्या एसओपी का पालन करने में कहीं कोई चूक हुई, क्या वो वजह रही कि इतने बड़े धमाके की चपेट में हमारे डीआरजी के जवान जो हैं वो आ गए। इस वक्त दंतेवाड़ा में जो स्थिति है वो अब कहीं ना कहीं तनावपूर्ण हो गई है। इस हमले के बाद घटनास्थल पर हमारे सहयोगी Vikas Tiwari पहुंचे, वहां की स्थिति आपको दिखा रहे हैं जहां पर ये धमाका हुआ। एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
लंबे समय के बाद दंतेवाड़ा में एक बार फिर से माओवादियों ने टीसीओसी के समय में एक बड़ी घटना को अंजाम दिया है। दरअसल बताया जा रहा है कि डीआरजी के कुछ जवान ऑपरेशन पर निकले थे, कहीं पे माओवादियों के इकट्ठा होने की सूचना मिली थी, जिस आधार पर लगभग 30 से 40 की संख्या में डीआरजी के जवान एक नंबर के जो दंतेवाड़ा के हैं, अलग अलग टुकड़ियों के, वो अपने एक ऑपरेशन पर निकले थे, जहां माओवादियों की नक्सलियों से मुठभेड़ हुई और मुठभेड़ के बाद एक घायल नक्सली को भी लेकर वो लौट रहे थे। अलग अलग वाहनों की सहायता से जब ये डीआरजी के जवान लौट रहे थे तो अरनपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत यहाँ पहुँचे हुए थे। अरनपुर का ही ये इलाका है और इस सड़क में जैसे ही उनकी गाड़ी यहाँ पर पहुँची, माओवादियों ने पहले से यहाँ पर बारूदी सुरंग प्लांट कर रखा था और जैसी गाड़ी यहाँ पे पहुँची तत्काल उन्होंने ब्लास्ट कर दिया। ये ब्लास्ट इतना बड़ा बताया जा रहा है, अभी बस्तर आईजी सुंदरराज पी से भी हमारी बातचीत हुई तो उन्होंने बताया कि लगभग 40 किलो बारूद का इस्तेमाल लगभग यहाँ पर किया गया होगा, जिस तरह से ब्लास्ट हुआ है। आप देखें कि गड्ढा कितना बड़ा हो गया है और इसकी चपेट में आने वाली वाहन यहाँ से इसके टुकड़े लगभग 100 से 150 मीटर तक फेंका गए। फॉरेंसिक की टीम अभी यहाँ पर पहुँची हुई थी, उसने मीटर से जिस तरह से नापजोख किया उससे जो चीज़ें निकल कर सामने आई कि जो वाहन में सवार 10 डीआरजी के जवान और एक वाहन का चालक था, उसके शव यहाँ से 150 मीटर तक दूरी तक फेंकाए थे और साथ ही साथ यहाँ से लगभग 100 मीटर की दूरी पर गाड़ी का इंजन फेंका गया है। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर आप देखें कि गाड़ी की स्थिति इतनी बुरी तरीके से हो गई है कि इसमें सवार एक भी जवान नहीं बच पाया है। हालांकि जो जवान हैं उनके हथियार सारे रिकवर कर लिए गए हैं। अमूमन ऐसा देखा जाता है कि जब भी इस तरह की घटनाओं को माओवादी अंजाम देते हैं तो सबसे पहले वो जवानों के हथियार लूटने की कोशिश करते हैं। पीछे उनके साथ में लगभग 3 से 4 की संख्या में और भी वाहन थे जो इस चपेट में नहीं आए विस्फोट के, और उन्होंने विस्फोट के तत्काल बाद फायरिंग भी की। यदि माओवादी आसपास होते भी तो उनका वो यहाँ से हथियार लूटने में कामयाब नहीं हो पाते। तो ये वाहन के परखच्चे हैं। इसके साथ ही साथ वाहन का इंजन यहाँ से लगभग 150 मीटर की दूरी पर फेंका गया है। घटना के तत्काल बाद मौके पर बस्तर के आईजी सुंदरराज पी और दंतेवाड़ा के एसपी सिद्धार्थ तिवारी भी पहुंचे थे और फॉरेंसिक की टीम भी पहुंची हुई थी और उन्होंने सभी ने मौका मुआयना किया है। जांच की जा रही है कि आखिर चूक कहां पर हुई। कई बातें निकल कर आ।
तो हमारे सहयोगी जो यहाँ पर दिखा रहे हैं कि किस तरह से ये पूरा मामला जो है, जो तस्वीरें हैं वो कहीं ना कहीं ये साफ कर रही हैं कि ये जो हमला था इसकी तस्वीरें दिल दहला देने वाली हैं। उस गाड़ी के छोटे छोटे टुकड़े सिर्फ हमें देखने को मिले हैं। हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जवानों पर क्या कुछ गुजरी होगी। उनकी शहादत को हम सलाम करते हैं, लेकिन यही हमारी कोशिश रहेगी कि सरकारें कम से कम अब ये कोशिश करें कि इस तरह के हमले दोबारा ना हो पाए।